हाई गाईज वेल्कुम तो लास्ट मेंटीशन मेरा नाम है नेट सेन और आज हम लोग कंटीन्यू करने वाले एममसी लास्ट टाइम मैंने आपको टैको मीटर्स के उपर मैंने एक वीडियो लिया था उसमें मैंने आपको बताया था कि मैं एक स्ट्रोबोस्कोप नाम का एक होता है जो लास्ट टाइप था इसका उसके लिए मैं एक अलग सा वीडियो बनागा क्योंकि वह थोड़ा बड़ा कंसेप्ट है ठीक है तो आज हम लोग देखने वाले स्ट्रोबोस्कोप सबसे पहले हम उसका देफिनेशन देखेंगे फिर वह कैसे करता है वह देखेंगे फिर हम लोग एक प्रोसीजर पढ़ेंगे जहाँ प contradiction की उसक कि एक पौाइंगे स्ट्रोबोस्कोप को फ्रीकवेंसी ठूञने के लिए ठीक है फ्रेक्वेंसी सिंपल ओंपीम जोणना है स्पीड दूणना है पर मिनिट को सबसे पहले ब म्लो अध buyer गए सर्पोस्कोप क्या angular velocity कैसे जोनदा जाता है इसमें angular velocity यह मांक को इस मांक को follow करके इसका angular velocity जोनदा जाता है कैसे वह बताता हूं सबसे बurn MMA इसका construction देहे यह हमारा shift जो rotate होता हुता है टेके अटेटिट מא और rotating disc आप इस rotating disk प отправ मांकर जालتा है यहाँ पर एक मार्क डालते हैं और यहां से हमारा stroboscope flashes of light देता रहेगा, ठीक है, जितने बार flash of light इस mark पर गिरेगा, उतने बार वो mark दिखेगा, ठीक है, तो यह rotate होते जाता है, light इस पर गिरता है, वो mark दिखता है, simple सा concept है, वापस एक बार बताता हूं, shaft है, rotating disk है, उस पर एक mark है, यहां से light आता है, mark पर ग वो cases में आपको बता था, वो cases दो चीजों पर depend करते हैं, सबसे बहली बात, speed of shaft, second, speed of light flashes, इसमें हम लोग इसको frequency बोलते हैं, उसको technical term में बोले है, frequency of shaft, frequency of light flashes, next देखिंगे हम लोग, थोड़ा इसके उपर पढ़ लेते हैं, also known as strobo tack और strobo flash, क्योंकि flashes of light यूज होते हैं, ठी device that produces intermittent flashes of light using neon gas discharge lamp, अब मैंने यह जो आपको ये चीज़ बता ही यह आपे, ये क्या होता है, intermittent flashes of light using neon gas discharge lamp, okay, next, the flashing rate is controlled by a variable frequency electronic oscillator, सबसे कुछ tension लेने वाली बात नहीं है, सिर्फ इस नाम को याद रखना, variable frequency electronic oscillator, जो अलग-अलग frequency से आपको flashing rate देता है, flashing rate क्या होता है, जो rate से आपका light उस marker पे गिरता है, उसको बहते हैं, आम लोग, flashing rate, next, a disk with a radial mark is mounted on the shaft and flashes from the stroboscope are directed to fall on the disc, same चीज में आपको बता है था, stroboscope से light आता है, disk पे गिरता है, mark पे गिरता है, mark दिखता है, correct, next, अब हम लोग 3 cases देखेंगे, सबसे पहली बात जब disk का speed, flashes के speed से same होगा, second, जब disk का speed, flashes के speed से जाधा होगा, और third, जब disk का speed, flashes के speed से कम होगा, इससे क्या होता है, इससे marker जब दिखता है, जब हम high speed पे होता है, तो एक ऐसा point आता है, जब marker अलग-अलग point पे दिखता है, या फिर same point पे constantly दिखता है, ऐसे जैसे कि वो हिल रहा ही ना हो, उस हिसाब से, उस theory को use करें के, हम लोग speed of shaft find out करते हैं, ठीक है, तो इसमें क्या है, सबसे पहली बाद, case 1, fr is equal to fs, mark on the disk appears to be stationary, तो मैं जैसे बोड रहा था, यह हो गया हमारा disk, ठीक है, और समझें मैंने यहाँ पे marker रखा, अब यह disk गोल-गोल गुमता है, तो originally, speed के हिसाब से, marker कभी यहाँ पे, कभी यहाँ पे, कभी यहाँ पे, कभी यहाँ पे दिखना चाहिए, लेकिन, अगर इस disk का speed, हमारे light के speed से, एकोलो, जैसे यह होता है, FR is equals to FS, तो फिर, वो disk और वो marker, सिफ एक जगे पर stationary दीखेगा, ऐसे जैसे कि वो हील ही ना रहा, ठीक है, अगर FR is equals to FS, case 2, अगर FR is greater than FS in multiple, समझो, मेरा FR है 1200 RPM, लेकिन, मेरा FS है 600 RPM, ठीक है, तो FR is equals to 2 FS, बरबर, तो mark is stationary, but shaft completes end rotations, when flashes make FS, इसका मतलब क्या होता है, समझो, मेरा flash आ रहा है, मेरे shaft पर, ठीक है, मेरा disk कि इदर है, mark मेरे को भले stationary दिखेगा, mark भले ही है, यह हो stationary होगा यह, लेकिन, इसके एक route, मेरे frequency के, एक RPM के frequency पर, मेरा disk दो बना है, दो rotations लेगा, ठीक है, सिंपल है, अब हमनों जाएंगे, case 3 पर, case 3 क्या बोलता है, FS is greater than FR, correct, लेकिन, FR is FS upon N, इसमें क्या होता है, मेरा light का speed जादा है, समझो, मेरा light का speed है, यह same example देते हैं, मेरा light का speed है 1200, sorry, 1200, और मेरा FR हो जाएगा, 600, तो FR is equal to FS upon 2, उतना ही, मुझे, वही number के marks दिखेंगे, एक mark इधर, और एक mark इधर, equal distances पर, समझो, तीन का फरक है, ठीक है, समझो, यह 600 नहीं, 400 है, तो FS upon 3, तो मुझे, तीन का फरक दिखेंगे, मुझे, ठीक है, यह था हमारा case 3, अब हम लोग इसका procedure देखेंगे, कि इसको find कैसे करते हैं, सबसे बहली बात हम लोग उस पे flashing, एक flashing rate से हम लोग उस पे disk पे light देते जाएंगे, ठीक है, मैं आपको diagram बताता हूँ, ताकि और easy हो जाए, अब यह disk है, मेरा F1 से, समझो, मैंने F1 से light इस पे flash करना चालो करती है, तो मुझे एक stationary image दिखेगा, अब मैं वो rate बढ़ाते जाओंगा, कम करते जाओंगा, sorry, वो second procedure है, first में हम लोग कम करते जाएंगे rate, ऐसे हैं कि हम लोग को F2, F3 और FN मिले, F2, F3 और FN क्या होता है, इन frequencies पे भी, F2 पे या F3 पे या FN पे भी हम लोग को एक single mark दिखना चाहिए, one stationary image, जैसे F1 पे दिखता बसे हम लोग को F2 और F3 पे भी one stationary image दिखना चाहिए, अगर ऐसा हो, और समझो FN मेरा, मैं समझो यह fifth लेता हूँ, ठीके, तो यह fifth frequency का मैं, यहाँ पे डालूँगा इसको, ठीके, यह मेरा fifth frequency हो गया, यह number of frequency मेरा हो गया 5, minus 1, FN है मेरा first highest rate, यह highest rate, और FN minus, F1 minus FN, इससे हम लोग को मिलेगा हमारा FR, जो frequency है, जो speed हम लोग दूण रहे हैं, second part है, हम लोग, second part नहीं, यह second method है, lowest number of flashes per minute से हम लोग चाल करते हैं, और frequency increase करते हैं, procedure सेम रहेगा, one stationary mates से, तो यह था stroboscope का procedure, plus stroboscope का construction, ठीक है, अगर आपको यह वीडियो हेलपफुल लगा, तो वीडियो को लाइक करो, चानल को सब्स्राइब करो, तो अगर आप कोई doubts है, तो उसको comment section में पूछना, अगर आपको जाद और courses चीए, और notes चीए, तो, हमारी website पे, login करना, lastpromotations.com, and thanks for watching guys.